बॉलिवड आक्टर सानी दियोल जो अक्सर ही खबरों का कारण बने रहते हैं हाल ही में सानी दियोल इन दिनों गुर्दासपुर से लेकर तमाम राज्यों में रोट शो से लेकर चुनावी प्रचार कर रहे हैं हाल ही में सानी दियोल का बीते दौरान गुर्दासपुर में एक्सिडेंट हो गया था अलगी सानी दियोल को कोई चोट नहीं लगी थी मगर हाल ही में एक और बड़ी खबर सामने आ रही है जो चुनावों के बीच सामने आ रही है और बीजेपी और दियोल परिवार के लिए ये काफी ही जादा परिशानी का मुद्धा भी है तरसल आपको बता दे कि सानी दियोल से हाल ही में एक इंट्रिव्यू के दौरान ये पूछा गया था कि जनता उनसे कौन से डायलोग बोलने की जादा दिमांड करती है इस पर सानी ने कहा कि उन्हें कहा जाता है कि धाई किलो का हाथ है ये बोलो ऐसे में सानी दियोल ने कहा कि वो इस डायलोग को इतनी बारी बोल चुके हैं कि उनको अब बोलने में दिकत होने लगी है और वो तकलीप भी जेल रहे हैं यकीनल यह बड़ी खबर सामने आ रही है क्योंकि नेता अगर चुनावों में भाशन नहीं देंगे अगर नेता की आवाज एक दमदार आवाज नहीं होगी तो कैसे वो चुनाव जीतेंगे और जंता को अपने और करेंगे जहाँ पर पहले ह अच्छा हुआ अब आवास का यूँ चले जाना कहीं ना कहीं ये एक चिंता का सबक है नेक्साइन नुस्रों से नांटीग रिपोर